जिलाद नारायंट शर्मा, 104 वा रैंक है और ये एक तरह से पहले में स्केटर रंड में प्रोपर आईएस में आ रहे हैं और इनकी बात सुनके लग रहे हैं कि दिलाद सा समभान नेगी जैसे बात कोई इसको आशन क्या की बात है देख जो दूसरे में चलो कोई बात नहीं हो पाया, 2019 में अपने बिल्कुल नहीं पड़ा तो थोड़ा पड़ लेंगे 2020 में थोड़ा पड़के गया उससे भी नहीं हुआ उसके बाद फिर मैंने ये समझा कि UPSC कोई भी पेपर लेता है तो उसके पीछे उसका कोई सोच है और आपको हमेशे प्रोजक्त के तोर पर लेना है, अगर CSET है तो उसका उतना ही इंपोटेंस है जैसे आप GS को लेते हो तो उसमें आप हमेशा कमांड जब तक नहीं करोगे हो सकता है कि आपके 1500 मार्क्स आजाए आइं आउट और 200 तो उससे आपको टेंसन नहीं लेना है कि या ज़्यादा हो गया CSET का GS कम आपको दोनों पेपर्स में क्या एक बराबर फोकस रखना है परस्ट एक इंपोटेंट पॉइंट है आपका CSET सेकेंड कि इस जड़नी में आपने यह देखा होगा कि बार-बार आप दी मोटिवेट होते हो जैसे मेरा तीन बार प्रिलिम्स नहीं हुआ तो हो सकता था कि मैं फोर्ट अटेंट नहीं सोचता कि या अपने तो प्रिलिम्स नहीं हो रहा यह नर्वसनेस मुझे में आई थी लेकिन हर बार आपको खड़े होना पड़ता है और भार से आपको मोटिवेशन कभी नहीं मिलेगा वो वाला मोटिवेशन आपके विलिए चार दिन काम करेगा पांस दिन काम करेगा फिर बाद में आप क्या करोगे इदर भी दर फुर मोटिवेशन ढूंड होगे यह जो service है UPSC इसमें UPSC का जो pattern बना हुआ जो मैंने समझा बाद में पहले मुझे समझ में नहीं आता था लेकिन इसमें मैंने समझा है कि आप इस district को administration करने जा रहे हो या बड़ी पोस्ट को hold करने जा रहे हो इसके लिए ऐसे बंदे नीच जो भार से motivation लेते रहे हमेशा लाइफ में उनको ऐसे बंदे चाहिए जो inner motivated रहे है कैसी भी परिष्थितिया आए उसको face कर सके तो आप इस point को समझो second जो एक important point है आपका attitude होता है कि जैसे आप अभी बैट के पढ़ रहे हो किसी आपके friend ने call कि हाओ यार चाही पीते है third time के लिए चलो ठीक है कि आप थोड़े से tension में हो या फिर आपको लगता है कि आप सुबसे हम बैटे बैटे पढ़ रहे हैं third time rest होना चाहिए लेकिन आप उस चीज को ऐसे जैसे आप morning में यारा बज़े कभी friend ने call कर दिया आपके दिमाग में है कि चलो ग्यारा बज़े चलते हैं फिर किसी दिन आपको दो बज़े बोल रहा है दो बज़े आप जा रहे हो तो इसका आपका एक time fix होना चाहिए कि आप कब क्या कर रहे हो एक पुरा एक आप वो बनाई है page field जैसे मैंने क्या किया कि पहले मैं बना था अपना diary maintain करता था जिसमें मैं सुबह से सामते क्या कर रहा हूं तो उसमें क्या होता है कि हो सकता सुरू के time में आपको एक दो मैने ऐसे बेकार लगेगा या आप उसको follow नहीं कर पाओगे लेकिन उससे आपके एक authenticity आएगी खुद के level बर कि यार मैंने सुबह से बैठा दो गंठी मेरे